How to install the Android 8. OREO MIUI 9 ROM on Redmi Note 5 Pro. Hi friends, Siddharth here from Technobuzznet. जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे पास Redmi Note 5 Pro है और उसके अंदर हम Android OREO 8.1 जो कि MIUI 9 पे बेस्ड है उसको रन कर रहे हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपका जो Nougat पे जो फ़ोन रन कर रहा है Note 5 Pro उसको OREO के साथ कैसे अपडेट कर सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा ताकि आपको समझ में आ सके मैं क्या बताना चाह रहा हूँ और कैसे आप अपने Note 5 Pro को अपडेट कर सकते हैं लेटेस्ट जो OREO का जो अपडेट है उसके साथ। तो चलिए देखते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Technobuzznet चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि सबसे पहले लेटेस्ट टेक अपडेट्स आपको मिल सकें।
तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये हमारा OREO का अपडेट है। मैं आपको एक बार सेटिंग्स में जाके दिखा भी देता हूँ, आपको लग रहा होगा कि नहीं, ये देखिए मॉडल नंबर आप देख पा रहे होंगे Redmi Note 5 Pro। मैं थोड़ा सा पास पास के दिखाता हूँ आपको। ये देखिए model number Redmi Note 5 Pro है, एंड्रॉयड वर्जन 8.1.0 है और MIUI version जो है MIUI Global 9.5.6.0 है। तो ये हमने अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लिया है। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा मैं आपको पहले बता देता हूँ, क्योंकि अभी तक ऑफिशियली अवेलेबल नहीं हुआ है। इसको कुछ एक्स टी ए डेवलपर्स के कुछ डेवलपर्स हैं, उन्होंने इस रोम को OT से ग्रैब किया है और रिकवरी रोम में कन्वर्ट किया है, जिसको आप TWRP custom recovery के थ्रू अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इसको रोम को फ्लैश करने के लिए आपको दो चीज़ें करनी पड़ेगी। मैं दोनों चीज़ें का बता देता हूँ। फर्स्ट चीज़ कि पहले आपको आपके फ़ोन का Unlock Bootloader करना पड़ेगा, यानी कि बूट लोडर को अनलॉक करने का। उसका डिस्क्रिप्शन मैंने वीडियो, उसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहाँ से आप चेक कर सकते हैं कैसे आप Note 5 Pro का जो है बूट लोडर अनलॉक कर सकते हैं। और सेकंड, अपने फ़ोन को आपको TWRP recovery को इंस्टॉल करना पड़ेगा। जी हाँ, कस्टम TWRP recovery के थ्रू ही आप इस रोम को फ्लैश कर सकते हैं, अदरवाइज़ ये रोम काम नहीं कर पाएगा कर पाएगा। तो दोनों वीडियो का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहां से आप इसको चेक कर सकते हैं। और साथ ही साथ इस फाइल का जो आपको फ्लैश करनी है उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां से आप इसको डाउनलोड करके अपने फ़ोन में फ्लैश कर सकते हैं। तो अब मैं दिखाता हूं कि आपको इसको कैसे फ्लैश करना है। आपको करना क्या है कि सिर्फ एक zip file इसको सेव कर लेना है अपने फ़ोन में। और मैं आपको दिखाऊंगा कि हमारे फ़ोन में कोई भी डाटा जो है डिलीट नहीं होगा। देख पा रहे हैं व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ये सारा का सारा एज it is ऐसे ही रहेगा, डाटा कोई डिलीट नहीं होगा। सिर्फ आपको एक फाइल सेव करनी है, फाइल मैनेजर में जाना है। फाइल मैनेजर में जाके आपको स्टोरेज में आपको दिखा देता हूँ एक बार मैं स्टोरेज में कौन सी फाइल है वो। ये वो फाइल है लास्ट में आप देख पा रहे होंगे। ये फाइल हमने अपने फ़ोन में सेव कर ली है। ये वाली फ़ोन आपको फाइल जो है, आपको zip file जो है, जो रिकवरी रूम से फ्लैश होगी लास्ट में आप देख पा रहे हैं, इसको आपने फ्लैश करना है, सेव कर लेनी है। और उसके बाद अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर देना है। फ़ोन को स्विच ऑफ करने के बाद आपको क्या करना है, TWRP custom recovery mode पे अपने फ़ोन को बूट करना है और इस फाइल को फ्लैश कर लेना है। जैसे ही आपका फ़ोन स्विच ऑफ हो जाता है, पाँच सेकंड वेट कीजिए। उसके बाद जो वॉल्यूम आपका जो बटन होता है जिससे वॉल्यूम बढ़ती है और साथ में जो पावर का बटन है, इन दोनों को आपने एक साथ प्रेस करना है ताकि आपका फ़ोन जो है रिकवरी मोड पर आए। जैसे वाइब्रेशन फील होती है आपको, फ़ोन को आप छोड़ देंगे, आपके सामने MI का लोगो बना हुआ आएगा और थोड़ी देर में TWRP की जो स्क्रीन है वो आपके फ़ोन के सामने आ।
कुछ ही देर में जैसे ही आपका फ़ोन TWRP mode पे आ जाता है, आपको कुछ इस प्रकार की स्क्रीन जो है, इस तरीके की स्क्रीन आपके फ़ोन पे आपको देखने की मिलेगी, जिसमें आपको कुछ ऑप्शन दिखते हैं जैसे install, wipe, backup, restore, mount, setting, advance और रीबूट। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक बार वाइप के ऊपर जाना है। वाइप के ऊपर जाके आपको नीचे दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एडवांस वाइप और फॉर्मेट डाटा। मैं आपको थोड़ा पास आके दिखाता हूँ एक बार। ये देखिए दो ऑप्शन है नीचे, एडवांस वाइप और फॉर्मेट डाटा। आपको एडवांस वाइप पे एक बार क्लिक करना है और ऊपर के जो दो ऑप्शन है डाल्विक कैश और कैश को सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद स्वाइप टू वाइप कर लेना है। जैसे ये हो जाएगा आप फिर से नीचे होम का जो बटन है इसको क्लिक करेंगे और होम स्क्रीन पे चले जाएंगे। अब आपको इंस्टॉल के बटन पे क्लिक करना है और जो हमने फाइल सेव की थी MIU रोम की, जो Android 8.1 OREO पर रन कर रही है, उसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करके स्वाइप टू कंफर्म फ्लैश का जो बटन देख रहे हैं आप, इसको फ्लैश कर देंगे। अब थोड़ी देर में जो फ्लैशिंग प्रोसेस जो स्टार्ट हो जाएगा, ये थोड़ा सा टाइम लेगा, 2 से 3 मिनट इस पूरी फाइल को फ्लैश करने में। जैसे ही ये फ्लैश हो जाएगा आपको सिर्फ अपने फ़ोन को एक बार रीबूट करना है और आपका जो Redmi Note 5 Pro जो Nougat रोम पे रन कर रहा था वो Android 8.1 OREO के साथ अपडेट हो जाएगा और आसानी से आप अपने फ़ोन को सारे फीचर्स में यूज़ कर पाएंगे। सबसे अच्छा फीचर जो उसके अंदर आया है 8.1 OREO में, जो आईफोन एक्स के जो गेस्चर होते थे वो आपको इसके अंदर मिलेंगे, जो इसको आप अपने इस Redmi Note 5 Pro में अपडेट करने के बाद यूज़ कर पाएंगे। तो आप बने रहिए, मैं आपको दिखाता हूँ। ये अभी रोम जो है फ्लैश हो रहा है, मैं आपको रिबूट करके दिखाऊंगा पूरा किस तरीके से ये कोई प्रॉब्लम ना आए, ताकि आपको पता चल जाए कि किस तरीके से रिबूट होता है, कितना टाइम लगता है। सिंपल सा प्रोसेस है, बस आपको TWRP recovery चाहिए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है वीडियो को, जहाँ से आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। इस रोम को आपको फ्लैश करना है TWRP के थ्रू और आसानी से अपने फ़ोन को 8.1 OREO पे रन कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा। देखिए आप दिखा रहे होंगे पैचिंग सिस्टम इमेज अनकंडीशनली, तो ये सिस्टम इमेज को वो पैच कर रहा है और थोड़ी देर में ये, मैंने आपको शुरू में बताया था कि ये थोड़ा सा टाइम लेता है, क्योंकि किसी भी फाइल को जो फ्लैश होती है वो थोड़ा सा टाइम लेती है, क्योंकि पूरे सिस्टम को चेंज होता है। तो आप देखते रहिएगा। तो देखिए अब जो इसकी इमेज फाइल है वो फ्लैश हो रही है, बस ये थोड़ा सा ही बचा है, अभी थोड़ी देर में कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद हम रिबूट सिस्टम कर देंगे और हमारा फ़ोन जो है रिबूट होगा और 8.1 OREO पे रन करना स्टार्ट कर देगा। इस फाइल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जहां से आपको zip file को सेव करना है अपने फ़ोन में। साथ में सिर्फ एक बार TWRP recovery के थ्रू इसको फ्लैश कर लेना है। ये देखिए, तो इस तरीके से ये फाइल हमारी फ्लैश हो चुकी है और नीचे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, वाइप कैश डाल्विक और रिबूट सिस्टम। आप वाइप कैश डाल्विक कर सकते हैं, पहले स्वाइप टू वाइप कर दीजिए, उसके बाद सिर्फ आपको रिबूट सिस्टम करना है। डू नॉट इंस्टॉल का जो बटन है इस पर एक बार क्लिक करना है, दैट्स इट. आपका फ़ोन बूट होगा और कुछ ही देर में जो फ़ोन बूट होने के बाद आपका जो फ़ोन जो है 8.1 OREO के साथ रन करना शुरू कर देगा। ये एक तरीके का Global Stable वर्जन है, जो लीक्ड वर्जन है। अभी ये पूरी तरीके से लोगों को रैंडमली OTA update नहीं मिला है, बट आप इसको ऑफिशियली है, इसमें कोई प्रॉब्लम्स नहीं है। ये कंपनी ने खुद लॉन्च किया है, मगर कुछ टेस्टर्स को दिया है, बट इसको आप लिंक के थ्रू डाउनलोड कर सकते हैं, अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए अभी हमारा फ़ोन जो बूट हो रहा है, MI की स्क्रीन पे आ चुका है, एंड्रॉयड लिखा आ रहा है नीचे।
इसमें कोई भी डाटा पर डिलीट नहीं होगा, वो सेटअप करने की जरूरत नहीं है। देखिए फ़ोन हमारा जो है नॉर्मल इसमें लॉक स्क्रीन पे आ गया है, इसको हम लॉक करेंगे और अंदर जाके दिखाऊंगा मैं आपको कोई भी हमारा जो डाटा जो है इसमें से डिलीट नहीं हुआ है। शुरू शुरू में फर्स्ट स्टार्ट में ही थोड़ा सा प्रॉब्लम करेगा क्योंकि सिस्टम में चेंजेस होते हैं तो लैग देखने को मिलेगा, मगर थोड़ी देर में वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जैसे देखिए अब अभी अनलॉक कोड में अभी हमें थोड़ा सा टाइम लगा, बस अब आप देख पाएंगे हमारा सारा डाटा व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम सारे के सारे फाइलें एज इट इज़ हैं। और सेटिंग्स में मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमारा फ़ोन जो है अपडेट हो गया है। अबाउट फ़ोन में जो हमने पहले अपडेट कर रखा था, मैंने तो आपको फिर से दिखाने के लिए उस फाइल को रन किया कि कैसे आप उसको अपडेट कर सकते हैं। तो देख पा रहे होंगे model number Redmi Note 5 Pro, Android version 8.1.0, MIUI version 9.5.6.0। थोड़ा सा पास दिखाता हूँ, इससे ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा हो गई है फ़ोन की, ये देख पा रहे होंगे आप। Model number Redmi Note 5 Pro, Android version 8.1.0 और MIUI version 9.5.6.0। तो इस तरीके से आप आसानी से अपने फ़ोन को Android 8.1 OREO के साथ अपडेट कर सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, कुछ समझ में नहीं आया हो या कुछ भी आपको करते समय कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं और मुझे बता सकते हैं क्या प्रॉब्लम आ रही है, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा उसको फिक्सअप करने के लिए। तो आज का वीडियो इसी के ऊपर था। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। Thank you, take care, bye bye.